Everybody, today we will explain one of the wonderful movie और ये एक सच्ची कहानी है, eddie the eagle. Eddie eagle की कहानी एक लड़के की कहानी है जिसके अंदर कोई स्पेशल क्वालिटीज़ नहीं होती। ये हम सबकी कहानी है। आपने अक्सर देखा होगा कि हम सब सपने तो बहुत देखते हैं, टारगेट तो बहुत बनाते हैं, और लेकिन हमें ये लगता है कहीं ना कहीं कि हम एक ऑर्डिनरी पर्सन है, हम नहीं कर सकते। ये कहानी आपको बताएगी कि ऑर्डिनरी पर्सन और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पर्सन कुछ भी नहीं होता है। कोई भी आदमी कुछ भी काम कर सकता है क्योंकि उसके अंदर डिटर्मिनेशन होती है। So let's start this movie. कहानी की शुरुआत में हमें eddie एडवर्ड का बचपन दिखाया जाता है। eddie एडवर्ड एक लड़का है जो किसी भी कंडीशन में इंग्लैंड में रहने वाला है ये, और किसी भी कंडीशन में वो चाहता है कि वो olympic की रेस जीते। आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं कि olympic में जीतना अपने देश के लिए सम्मान की बात होती है, और eddie की ये इच्छा है कि वो किसी भी कंडीशन में अपने देश के लिए, और इसके लिए वो हर एक स्पोर्ट्स ट्राई करता है। वो सांस रोकने की भी कोशिश करता है, वो 40 सेकंड तक अपनी सांस रोक कर काउंट करता है जिससे कि वो इस एक्टिविटी में भी पार्टिसिपेट कर सके। अब हम देख पाते हैं कि 1973 में जब eddie छोटा होता है, जब उनका बचपन होता है, सो उनकी मॉम उनको काफ़ी इनकरेज करती है उनके गोल के लिए। इवन वो उन्हें एक बॉक्स ला के भी दे, देती है। वो eddie से ये कहती है कि अगर तुम अवार्ड जीतते हो, olympic के मेडल्स जीतोगे तो तुम इस बॉक्स में रख सकते हो। तो हम इस तरह से देख पाते हैं कि eddie को अपने मॉम से तो बहुत सपोर्ट मिलता है, लेकिन उनके डैड को उनके ऊपर विश्वास नहीं था। हम यहाँ देख पाते हैं कि eddie के जो डैड होते हैं वो हमेशा उनको डिस्करेज करते थे। वो उनको ये कहते हैं कि olympic जीतना olympic के लिए एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी क्वालिटी चाहिए और उनके में कोई भी ऐसी क्वालिटी नहीं है जिससे कि वो olympic जीत सकते हैं। और वो उनको कहते हैं कि तुम्हारा भविष्य यही है कि तुम मेरे साथ में गैरेज में काम करो और इसीलिए ही ये अवार्ड और ये स्पोर्ट्स के तुम फेर पे ना रहो, स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स के सपना देखना छोड़ दो। इस तरह से हम देखते हैं कि उनके डैड उनको बहुत डिसअपॉइंट करते हैं। लेकिन हम eddie को देख पाते हैं कि वो रात में भी बहुत मेहनत करते हैं, रात में भी वो अपने स्क्रैप बुक को देखते हैं, अपनी गोल बुक को देखते हैं। वो खुद को olympic के लिए किसी भी कीमत पर वो olympic की रेस जीतना चाहते थे और olympic के गेम में वो पार्टिसिपेट करके और जीत कर अपने देश का नाम बनाना चाहते थे। अब हम यहाँ देखते हैं कि eddie क्योंकि तरह तरह के स्पोर्ट्स ट्राई करते हैं, वो किसी भी कंडीशन में उनको ये नहीं पता था कि किस स्पोर्ट्स के थ्रू वो olympic में जा सकते हैं, इसलिए वो सारे गेम को ट्राई करते हैं। वो रनिंग के कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं, जंपिंग के कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं, सांस रोकने की वो प्रैक्टिस करते हैं। इस तरह से हर एक कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं, जिसके कारण कंटिन्यूसली जैसा आप सामने देख सकते हैं बहुत सारे उनके गॉगल्स टूट भी जाते हैं।
अब हम देखते हैं कि eddie ने आज एक बार स्काई डाइविंग की और डाइव करते हुए उनको ये लगा, हाइकिंग करते हुए उनको ये लगा कि वो डाइव कर सकते हैं, ये जो ऊँची कूद की कंपटीशन है उसे वो डेफिनेटली लॉन्ग जंप के कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन ये जो कंपटीशन होता है इसमें बेसिकली हाइकिंग के कंपटीशन में उनको लैंड भी करना होता है और यहाँ क्योंकि ब्रिटेन में उसके प्रॉपर कोच नहीं है इसलिए उनकी ट्रेनिंग नहीं होती है, लेकिन फिर भी वो इस गेम में खुद से ही प्रैक्टिस किए जाते हैं बिना किसी ट्रेन ट्रेनर के। अब हम देख पाते हैं कि 1987 का टाइम भी आ जाता है। ये वो टाइम है जब olympic के लिए कंपटीशन होना है और इस समय हम देखते हैं कि eddie ने भी अपना नाम रजिस्टर कराया है olympic के लिए। हालाँकि इस कंपटीशन पे हम देखते हैं कि कोई भी eddie के सपोर्ट में नहीं करते हैं क्योंकि वो एक बिना एक्सपीरियंस के अनएक्सपीरियंस्ड है, उनको पिछला गेम का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है और olympic में किसी भी देश के लिए ऐसे लोगों को भेजना जिनका कोई एक्सपीरियंस नहीं है ये इम्पॉसिबल होता है। इसीलिए हम क्वालिफायर मैच को देखते हैं। अब हम क्वालिफायर मैच को देख पाते हैं कि यहाँ जो कंपटीशन होता है उसमें eddie बुरी तरह से अनसक्सेस होते हैं क्योंकि उनको कुछ भी नहीं आता है, इसलिए वो फेल कर कर जाते हैं इस एग्जामिनेशन पे। अब हम देखते हैं कि eddie फिर भी eddie का ये जो सपना होता है और लोग वहाँ पे जो लोग रहते हैं वो eddie को कहते भी हैं कि तुम olympic में सेलेक्ट होने का सपना भूल जाओ, ये आसान नहीं है। अब हम देखते हैं कि इस टेस्ट में फ़ेल होने के बाद eddie के जो डैड होते हैं वो भी उनको कहते हैं कि वो उनके साथ में गैरेज में काम कर सकते हैं। सो eddie डिसाइड करते हैं कि वो अपने डैड को गैरेज में कंट्रीब्यूशन करेंगे। लेकिन eddie जब अपने वापस रूम पे आते हैं, उनकी जो मॉम होती है वो इनको इनकरेज करती है। वो ये कहती है कि एक बार हार होने का तो चलता है, अगर तुमको सक्सेस चाहिए तो कंटिन्यूसली तुमको प्रयास करनी चाहिए। और यहाँ हमें ये चीज़ पता चलती है फैमिली की इम्पोर्टेंस। देखिए, अगर किसी के की भी पास में फैमिली सपोर्ट है, अगर फैमिली मेम्बर पॉजिटिवली किसी भी मेंबर को इनकरेज करते हैं तो उनके पास उस उस कंडीशन से निकलने की स्ट्रगल्स आ जाती है। इसलिए उनकी मॉम यहाँ पे उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती हैं। वो ये कहती हैं कि eddie तुम एक एग्ज़ाम में फेल हुए हो, लेकिन आगे तुम टेस्ट कर सकते हो, आगे तुम एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट कर सकते हो। अब हम eddie को देख पाते हैं कि eddie खुद अकेले ही फिर से उस गेम की प्रैक्टिस करने लगते हैं। हालाँकि उनको इस गेम में लैंडिंग करनी नहीं आती है। लैंडिंग करनी मीन्स उनको छलांग लगानी तो आती है इस पर, लेकिन उनको ये नहीं पता कि वो आइस पे लैंड कैसे करेंगे, कैसे वो नीचे उतरना चाहिए छलांग लगा के, ये उनको नहीं पता। इसीलिए हम देखते हैं कि लैंडिंग करते वक्त वो बार बार गिरते हैं, जिससे eddie को भी लगता है, रियलाइजेशन उनको होता है कि उनको भी एक कोच की ज़रूरत है। फिर हम देखते हैं कि eddie कोच के लिए एक पर्सन के पास जाते हैं, लेकिन वो पर्सन eddie का बहुत मजाक उड़ाते हैं। वो कहते हैं कि इस अगर उनको डाइविंग सीखनी है तो ये बहुत पाँच छः साल की उम्र से जो बच्चे शुरू करते हैं वो eddie की एज के आते आते सीख पाते हैं और इस एज में उनको सिखा पाना उनके लिए संभव नहीं है। वो कोच उनको रिजेक्ट कर देते हैं। अब हम देखते हैं कि eddie ने एक बार पे वर्किंग नौकरी भी कर ली है और इस बार की जो ऑनर है वो eddie को ये भी ऑफ़र एक्सेप्ट करती है कि अगर उनके पास रहने के लिए शेल्टर नहीं है, वो आके रात में क्योंकि देखती है कि eddie उस बार पे ही सो रहा होता है, सो वो eddie को ऑफ़र करती हैं कि अगर वो चाहे तो उनके साथ में यहाँ पे रह सकते हैं और वो eddie को इनकरेज भी करती है। वो उनको कहती है कि बहुत अच्छी बात है और तुम चाहो तो अपनी डिटर्मिनेशन से तुम अपने गोल को अचीव कर सकते हो। अब हम यहाँ पे देख पाते हैं कि eddie अब जाके दूसरे शहर में जाके रह रहे हैं। वो दिन में बहुत प्रैक्टिस करते हैं और साथ ही साथ वो बार पे जॉब भी करते हैं। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि eddie जब जिस जब जंपिंग कर रहे होते हैं, वो गलत तरीके से खेल रहे होते हैं। इस जगह पे एक साफ़ सफाई करने वाला आदमी आता है। वो eddie को जाके बोलता है कि तुम सही नहीं कर रहे हो, इस तरह से जंपिंग नहीं की जाती है और तुम अगर इस तरह से कर रहे हो तो ये खेल एक दो दिन का और इस एज में तुम सीखने के लिए सोच रहे हो तो olympic जितना इम्पॉसिबल है। लेकिन eddie अपने आप में उन्होंने डिटरमाइंड रहते हैं, वो ठान के बैठे रहते हैं कि उनको olympic किसी भी कंडीशन में जीतना है। सो eddie इस चीज़ को ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन दूसरे ही पल जब eddie उन अपने घर जाते हैं, वहाँ वो उसी पर्सन की फ़ोटो देखते हैं जो olympic में, जिन्होंने olympic में स्काई डाइविंग के लिए कंपटीशन पे विन की थी, olympic के कॉम्पिटिटर वो क्वालिफायर थे। सो यहाँ पे eddie को समझ में आता है कि ये पर्सन खुद भी एक बहुत ही अच्छे स्काई डाइवर है। अब वो डिसाइड करते हैं कि वो इनसे बात करेंगे और इनसे कोचिंग के लिए भी वो बात करेंगे। अब हम देखते हैं कि eddie उनके पास जाते हैं और उनको रिक्वेस्ट करते हैं कि वो उनको सिखाएं, वो उनको ट्रेनिंग दें, लेकिन वो पर्सन बिल्कुल भी रेडी नहीं होते हैं, बिल्कुल भी वो एग्री नहीं करते हैं कि वो eddie को टीच करेंगे। वो सीधे से उनको मना कर देते हैं किसी भी तरह से कोचिंग करने में। और इस पर्सन की अब हम कंडीशन देख पाते हैं, ये जो पर्सन होते हैं वो बहुत ही बेहतरीन स्काई डाइवर होते हैं, इनके कोच ने इनके बारे में बहुत अच्छी चीज़ लिखी होती है, लेकिन इनके ऊपर एक एलिगेशन रहते हैं। एलिगेशंस ये रहते हैं कि ये बहुत रूड होते हैं, बहुत ज़्यादा इन्होंने गेम पे बदतमीज़ी भी कर की रहती है, इसलिए ये उस टाइम पे गेम से उनकी वैल्यू जो थी वो कम हो गई थी। और आज की डेट में हम देख पाते हैं कि वो पूरी तरह से ड्रंक होके दिन में भी हम देख पाते हैं कि बियर बार पे वो विज़िट करते हैं, तो उनकी कंडीशन हम देख पाते हैं। लेकिन इस कंडीशन में भी वो eddie को डिस्करेज करते हैं, वो eddie को कहते हैं कि ये कोई एक या दो दिन का खेल नहीं है, स्काई डाइविंग बहुत मुश्किल चीज़ है और वो इस गेम को भूल ही जाए तो बेहतर है। अब हम देख पाते हैं कि बाद में eddie के बार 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 इंसिस्ट करने पे फाइनली वो पर्सन एग्री हो जाते हैं eddie के कोच बनने के लिए और वो अब eddie के कोच बन गए। वो बोलते हैं कि मैं डायरेक्टली तुम्हारा कोच ऑफिशियल तौर पे तो नहीं होऊँगा, हाँ लेकिन मैं तुमको गाइड करूँगा। अब हम देख पाते हैं कि eddie दिल से बहुत मेहनत करते हैं। ये जो कोच होते हैं वो भी उनको हर अपनी एक मूव्स, हर अपनी एक टेक्निक सिखा रहे होते हैं। और मूवी में हमें ये भी पता चलता है कि जो eddie ने जिस पर्सन को एज अ कोच चुना होता है वो रियली वाकई में बहुत ही अच्छे प्लेयर होते हैं। वो eddie को गेम की एक एक टेक्निक बताते हैं, वो डाइविंग की स्किल्स बताते हैं, वो बताते हैं किस तरह से हम अपने बॉडी को लूज़ करके अपने वेट पे कैसे कंट्रोल करके ज़्यादा से ज़्यादा डाइविंग ले सकते हैं। वो यहाँ एग्जाम्पल भी देते हैं बहुत सारे ट्रीज़ के बीच में कि डाइविंग एक ऐसी चीज़ है जितना हम ऊंचा सोच सकते हैं, जहाँ तक हम सोच सकते हैं कि उतनी ऊंची छलांग हम लगा सकते हैं, हमारे अंदर उस उस तरह का विज़न आता है और उतनी ऊंची कोई छलांग हम लगा सकते हैं। ऐसा एग्जाम्पल से जैसा आप सामने देख सकते हैं वो बेहतरीन तौर पे eddie को एक्सप्लेन करते हैं।
अब हम देख पाते हैं कि उनकी ट्रेनिंग के कारण आज eddie ने 40 मीटर की भी तक की डाइविंग ली है। 40 मीटर eddie इससे पहले कभी भी लैंड नहीं किए थे सक्सेसफुली। वो इस बात से बहुत खुश होते हैं। वो बहुत ही जल्दी जल्दी सीख रहे होते हैं और उनके जो कोच होते हैं वो भी उनको बहुत ही दिल से सिखा रहे होते हैं। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि अब क्वालिफायर राउंड शुरू हो गया है। eddie उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। हालांकि उनके कोच ये नहीं चाहते कि eddie पार्टिसिपेट करें, लेकिन eddie वहाँ पे बोलते हैं कि अगर मैं अभी नहीं कर सकता तो कभी नहीं कर सकता और अगर मुझे तो ट्राई करना ही है। ऐसा कहकर अपने कोच के अगेंस्ट भी जाके वो रजिस्टर करते हैं। रजिस्ट्रेशन राउंड में हम देखते हैं कि eddie पहली जो स्क्रीन होती है वो पार कर लेते हैं, जो होती है 40 मीटर की। 40 मीटर की ये जंपिंग eddie ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से लगाई होती है। अब ये सेकंड राउंड के लिए पार क्वालिफायर कर जाते हैं। सभी लोग आश्चर्यचकित हो जाते हैं eddie के क्वालिफिकेशन होने पे, क्योंकि किसी को भी उम्मीद नहीं होती है कि eddie इसे क्वालिफाई कर सकते हैं। और हम देख पाते हैं कि जो उनके कोच होते हैं वो भी उनकी डाइविंग को देखकर बहुत खुश हो रहे होते हैं, क्योंकि उन्होंने जितनी चीज़ें eddie को सिखाई थी उन्होंने बहुत ही बेहतरीन तरीके से इस चीज़ों को एक्सेप्ट की है। अब हम देखते हैं कि अगला पड़ाव है sixty seven, sixty metre jumping के। इसके लिए उनके कोच अगेन eddie को मना करते हैं। eddie बोलते हैं कि नहीं, मुझे इसमें भी पार्टिसिपेट करना है। अब हम देख पाते हैं क्योंकि कोच के पास में इतना टाइम नहीं होता है कि वो उनको बाद में सिखा सके, इसलिए ये प्रैक्टिस और पार्टिसिपेशन दोनों साथ-साथ करते हैं। अब हम देख पाते हैं कि 60 मीटर के लिए भी eddie ने जंप तो लगा ली है। पहला राउंड में वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से उन्होंने यहाँ पे जंपिंग लगाई होती है, जो कि ट्रायल राउंड होता है, प्रैक्टिस राउंड होता है। और जब फाइनल 60 मीटर राउंड के लिए टर्न आती है तो हम देख पाते हैं कि eddie ड्राइव करते समय उनका बैलेंस बिगड़ जाता है, जिससे कि वो जख्मी हो जाते हैं। अब हम देख पाते हैं कि eddie क्योंकि बहुत इंजर्ड हो गए हैं इसलिए उनको हॉस्पिटलाइज्ड किया जाता है। उनको बहुत सारी चोटें आई हैं उनके पूरे शरीर पे। अब हम यहाँ पे देख पाते हैं कि उनके कोच आते हैं। उनके कोच उनको आके बताते हैं कि एक और टूर्नामेंट होने वाला है संडे को, जो कि अगेन 70 मीटर के लिए है। अगर वो इसमें फाइनल जंप ये कंपटीशन होगा, अगर ये इस इवेंट में पार्टिसिपेट करते हैं। लेकिन उनके कोच उनको बोलते हैं कि तुम्हें पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए, लेकिन eddie ऐसा नहीं मानते। eddie कहते हैं कि मैं पार्टिसिपेट करूंगा, क्योंकि olympic के लिए उनके कोच का ये कहना होता है कि हम चार साल बाद olympic के लिए पार्टिसिपेट करेंगे और चार साल के बाद हम जीत के आए, सिर्फ पार्टिसिपेशन करने के लिए हम किसी भी जगह पे पार्टिसिपेट ना करें। eddie लेकिन अपनी कोच की बात से सहमत नहीं होते। अब यहाँ पे हम देख पाते हैं जब eddie के कोच वहाँ हॉस्पिटल में उनको मिलने के लिए जाते हैं, वो एक बुक देखते हैं। इस बुक जिसको eddie पढ़ रहे होते हैं, इस बुक को eddie के कोच के कोच ने लिखी होती है। उसमें उन्होंने eddie के कोच के लिए एक बात लिखी रहती है। उन्होंने ये लिखा रहता है कि eddie के जो कोच होते हैं वो उनके बेस्ट स्टूडेंट होते हैं, लेकिन फिर भी eddie के जो कोच होते हैं उनके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ की लैकिंग थी, और वो थी अपने ऊपर विश्वास करने की लैकिंग। वो हमेशा बड़ा नहीं सोच पाते थे, वो विश्वास नहीं कर पाते थे, इसलिए वो हमेशा फेल हो जाते थे। हालांकि उनके अंदर बहुत ज़्यादा काबिलियत थी। इस बुक को पढ़ के eddie के जो कोच होते हैं उनको रियलाइजेशन होता है कि सच में उन्होंने हार नहीं, उन्होंने उनके अंदर जो जज्बा चाहिए था उनमें उनकी लैकिंग थी, जो स्पार्किंग चाहिए थी। आपने भी सोचा होगा कि कई बार हमें लगता है बहुत बड़े-बड़े काम हम इसलिए नहीं कर पाते या हम इसलिए डिफ्यूज़ कर देते हैं कि हमें लगता है हम नहीं कर सकते। और कई बार हमसे हमें ये भी देखते हैं कि हमसे कोई एक्स्ट्रा इन्फीरियर पर्सन होते हैं जिनके में हमसे कम कैपेबिलिटी है, वो उस काम को करने के लिए डेयर करते हैं और सच में वो उस काम में सक्सेसफुल हो जाते हैं। अब eddie के कोच को ये लगता है कि eddie के अंदर एक स्पार्किंग है, क्योंकि eddie के जो eddie के अंदर जो eddie के कोच में नहीं थी। तो हम देखते हैं कि eddie के कोच बोलते हैं ठीक है, अगर तुमको सेवेंटी मीटर रेस में कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना है सो मैं तुमको सपोर्ट करूँगा, पूरी तरह से सपोर्ट करूँगा। अब हम यहाँ पे देख पाते हैं कि जर्मिश सीनियर कॉन्टेस्ट होने वाला है जो कि सेवेंटी मीटर रेस का है। आज के पहले eddie ने कभी भी सेवेंटी मीटर की जंप नहीं लगाई है, लेकिन अगर वो इस राउंड में क्वालिफाई कर जाते हैं सो olympic के लिए भी वो क्वालिफाई हो जाएंगे, इसलिए eddie ये चांस लेना चाहते हैं और eddie फाइनली डिसाइड करते हैं कि वो सेवेंटी मीटर की जंप लगाएंगे। अब फाइनली हम देखते हैं कि eddie ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से इस रेस को पूरी कर ली होती है, फिर सेवेंटी मीटर की जंप उन्होंने लगाई होती है और फाइनली वो विन कर जाते हैं। It means कि अब एल अब वो olympic की क्वालिफायर टीम में का एक हिस्सा बन गए हैं। olympic में पार्टिसिपेट करने के लिए उनको जिस शहर पे जाना है उनके पास इतने पैसे भी नहीं है कि वो जा सकते हैं, जिसके लिए वो अपने पेरेंट्स से बात करते हैं। अब हम यहाँ देखते हैं कि उनके फादर तो टोटली डिनाई कर देते हैं, उनके फादर उनको मना कर देते हैं कि मैं तुम्हें यहाँ पे इस चीज़ के लिए परमिशन नहीं दे सकता, नहीं पैसे दे सकता। लेकिन उनकी मॉम यहाँ eddie को सपोर्ट करती हैं। वो कहती हैं कि उनके उन्होंने जो पैसे बेच बेच सेविंग करके रखे होते हैं वो सारे पैसे वो eddie को दे देती हैं, साथ ही साथ अपने घर की गाड़ी भी दे देती हैं। वो eddie को कहती हैं कि अपने सपने को पूरा करने के लिए, अपने मिशन के लिए तुम्हें वहाँ जाना चाहिए। लेकिन तभी हम देख पाते हैं कि eddie की ये जो रेस होती है उसमें जो टीम क्वालिफायर olympic के लिए जो सेलेक्टेड टीम्स होते हैं वो eddie को लेने के लिए एग्री नहीं करते हैं। वो eddie को डिनाई कर देते हैं रेस में लेने से, क्योंकि eddie यहाँ पे अनएक्सपीरियंस्ड है, उनको कोई भी गेम्स का एक्सपीरियंस नहीं है। सो यहाँ जो क्वालिफायर टीम होती है, सेलेक्टर्स टीम होती है, वो बोलती है कि नहीं, हम तुम्हें eddie तो को नहीं ले सकते क्योंकि तुम्हें कोई ख़ास एक्सपीरियंस नहीं है और आप अपने कंट्री के लिए नए नाम ख़राब नहीं कर सकते। eddie वहाँ पे उनको काफ़ी रिक्वेस्ट करता है, काफ़ी इंसिस्ट करता है, लेकिन वो लोग मना कर देते हैं। अब हम देख पाते हैं कि eddie अपने घर पे फ़ोन करके वापस से बोलता है कि मैं घर वापस आ रहा हूँ, क्योंकि उनको लगता है कि सच में अब उनका सिलेक्शन नहीं होगा और उनको घर वापस जाना होगा। वो अपने डैड के साथ बात करते हैं, उनके डैड कहते हैं ठीक है, अब आज के बाद तुम्हें कहीं भी किसी भी कंडीशन में गेम के नाम लेने की ज़रूरत नहीं है और तुम यहाँ पे आ सकते हो। अब हम देखते हैं तभी eddie के पास में एक लेटर आता है जिसमें eddie को पता चलता है कि फाइनली वो सेलेक्ट हो गए हैं olympic के लिए। olympic के लिए सेलेक्ट होने के लिए eddie को अगेन 70 मीटर और 90 मीटर की जंप करनी होगी। eddie के कोच कहते हैं कि गेम में पार्टिसिपेट करना अलग बात है और गेम को जीतना अलग बात है, अभी तुम तैयार नहीं हो तो तुम ना जाओ। लेकिन eddie कहता है कि मैं इसी साल ही olympic के लिए पार्टिसिपेशंस के लिए जाऊंगा, और वो खुद निकल जाता है उस शहर के लिए जहाँ पे olympic की कंपटीशन होनी है। अब olympic के कंपटीशन में हम देख पाते हैं कि 70 मीटर की जब रेस होती है, 70 मीटर की रेस में eddie जब परफॉर्म करते हैं, सभी लोग eddie एडवर्ड को देखते हैं और उन्होंने बहुत ही बेहतरीन तरीके से 70 मीटर की जंप को पूरी कर ली होती है और सबकी निगाहें eddie पे होती है। उनको एक नाम दिया जाता है eddie the eagle. ऐसा नाम इसलिए दिया जाता है क्योंकि किसी भी इससे पहले किसी भी ब्रिटिशर ने इस मैच को इतने हाईएस्ट पे, ये टोटल 36 इयर्स के बाद होता है कि कोई ब्रिटिशर इस तरह से जीतता है। हम यहाँ टीवी पे देख सकते हैं eddie के कोच, eddie के पेरेंट्स, सभी लोग टीवी पे भी eddie को देखते हैं और इस चीज़ से eddie बहुत एक्साइटेड हो पा हो जाते हैं। हम यहाँ पे देख पाते हैं कि eddie यहाँ पे बहुत खुश होते हैं, बहुत अप्रिशिएट होते हैं, लोग भी eddie को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन हम eddie eddie का एटीट्यूड यहाँ देखते हैं कि वो एक कॉमेडियन जैसा वहाँ पे रिएक्ट करते हैं, लोगों के बीच एक फ़न जैसा क्रिएट करते हैं। और जब eddie की प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी होती है तो वो वहाँ पे बहुत फ़न करते हैं, बहुत ज़्यादा कॉमेडी करते हैं। अब जिससे कि eddie के जो कोच होते हैं वो eddie को फ़ोन करते हैं। वो eddie को ये कहते हैं कि तुम्हारा मजाक बना हुआ है, तुम अपने देश का मजाक बनाने के लिए नहीं गए हो। अगर तुमको लगता है तुम्हें कुछ ऐसा काम करना चाहिए जिससे कि तुम्हारे देश को गर्व हो, ना कि लोग तुम्हारा मजाक बनाएं। eddie तुरंत ही उसी समय ही प्रेस कॉन्फ्रेंस पे इस चीज़ का अलाउ कर डिक्लेरेशन कर देते हैं कि वो 90 मीटर मैच के लिए भी पार्टिसिपेट करेंगे। eddie ने आज के पहले 90 मीटर के मैच के लिए कभी भी पार्टिसिपेट नहीं कर किया है। अब eddie के जो कोच होते हैं वो eddie को फिर से फ़ोन करते हैं। वो कहते हैं ये तुमने क्या कह रहे हो, तुम 90 मीटर मैच के लिए पार्टिसिपेट करोगे? eddie कहते हैं हाँ, आपने ही कहा था कि मुझे मजाक नहीं बनना चाहिए, अगर ऐसा है सो मैं अगले मैच के लिए भी पार्टिसिपेट करूँगा। अब हम यहाँ पे देख पाते हैं कि टीवी में इस इंटरव्यू को eddie का, क्योंकि सभी को लगता है कि eddie अगर 90 मीटर के लिए क्वालिफाई करते हैं तो वो शायद कभी भी वापस नहीं आएंगे, लेकिन उनके कोच इस समय eddie के सपोर्ट के लिए जाते हैं। वो eddie को और भी ट्रिक्स बताते हैं। अब हम देखते हैं कि वो eddie से कहते हैं कि तुम में एक साहस है, तुम में कुछ भी करने के लिए, कुछ भी सोचने के लिए साहस है। और eddie के मॉम और डैड भी हम देखते हैं कि eddie के लिए ब्लेसिंग्स के लिए वो प्रे कर रहे होते हैं। अब eddie का वो दिन आ गया फाइनली जिस दिन उनको 90 मीटर की जंप लेनी है। इस दिन हर किसी की निगाहें eddie के ऊपर है।
आज के पहले कोई भी ब्रिटिशर 90 मीटर मैच के लिए क्वालिफाई नहीं हुआ है। eddie ने खुद भी आज के पहले 90 मीटर की 90 मीटर की जंप नहीं लगाई है। हम देख पाते हैं कि उनके कोच उनको कहते हैं, अगर तुम सोच सकते हो तो तुम कर सकते हो, तुम्हें सिर्फ दूरी कोई मायने नहीं रखती, अगर तुम 70 मीटर कर सकते हो 90 मीटर भी कर सकते हो। बाकी जो भी इस प्लेयर्स होते हैं, हम देख पाते हैं कि eddie को बहुत डिस्करेज करते हैं। वो कहते हैं कि तुम ये नहीं कर सकते। इस तरह से eddie को बहुत डिसअपॉइंटमेंट करने की कोशिश की जाती है, लेकिन eddie को इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। और फाइनली वो टाइम आता है जब eddie हवा पे होते हैं, वो जब जंप लगाते हैं तो हम देख पाते हैं कि eddie के मन में वो सारी बात होती है, वो सारी टेक्निक्स होती है जो उसको उन, उन, उन्हें उनके कोच ने बताया होता है। और eddie अब हवा पे है। हवा पे आने के बाद 90 मीटर की जब वो डाई लगाते हैं तो किसी को भी नहीं पता कि अब eddie को क्या होगा और वो सच में वापस आ पाएंगे कि नहीं, किस तरह से आएंगे। लेकिन हम देखते हैं कि हवा पे लगाने के बाद एक बार eddie गिर जाते हैं, नीचे गिर जाते हैं, लेकिन तभी हम देखते हैं कि वो वापस से बैलेंस बनाकर फिर से उठते हैं और फाइनली उठ इस तरह से बैलेंस बना पाना, बीच हवा में अगर कभी कोई लड़खड़ा जाए फिर से अगेन संभल के और अपनी रेस को कंप्लीट करना, ये अपने आप में एक बेहिसाब बेमिसाल एग्जाम्पल होता है। सभी लोग अप्रिशिएट करते हैं eddie की, eddie की जो पेरेंट्स होते हैं वो। हम यहाँ पे देख पाते हैं कि जो सेलेक्टर्स की टीम होती है वो भी अब eddie the eagle, जिन उनको जो नाम दिया जाता है कि eddie the eagle, वो सच में उस नाम को एक्सप्लेन कर रहे हैं, उस नाम को ट्रुथ कर रहे हैं। और हम यहाँ देख पाते हैं कि eddie ने जो सोचा था उस चीज़ को आज कंप्लीट कर लिया है। वो सपना जो eddie ने देखा था कि वो olympic में नेम अपना करेंगे, हालांकि eddie के मार्क्स बहुत अच्छे नहीं रहते हैं, लेकिन फिर भी आज के पहले ब्रिटिश में कभी भी किसी भी ब्रिटिशर्स ने इस कंपटीशन में इतनी हाई डाइव नहीं लगाई है। eddie के कोच हम देखते हैं कि वो बहुत हैप्पी होते हैं और बाकी सभी लोग भी जो eddie को कहीं ना कहीं कमेंट कर रहे थे वो बहुत खुश होते हैं। वापस जब ये अपने कंट्री जाते हैं हम देखते हैं कि eddie और उनके कोच, उनका बहुत ही वार्म welcome किया जाता है। वहाँ के जो सिटीजन्स होते हैं, ये बहुत प्राउड की बात होती है कि उनके कंट्री के किसी पर्सन ने olympic में 90 मीटर स्काई डाइविंग के लिए पार्टिसिपेट किया और विन भी किया। सो हम देख पाते हैं कि यहाँ पे eddie का एक बहुत ही वार्म welcome होता है और उनका नाम भी दिया जाता है eddie the eagle की। eddie the eagle एक सच्ची कहानी है जो इंस्पायर्ड है eddie से। eddie एक ऐसे पर्सन होते हैं, जैसा कि आपने देखा उनके अंदर कुछ भी ऐसी चीज़ें नहीं होती है कि जिससे कि वो olympic पार्टिसिपेट कर सकें, लेकिन फिर भी उनके अंदर एक जो चीज़ होती है जो उनको विनिंग बनाती है, विनर बनाती है, वो कुछ अपने लक्ष्य के लिए कुछ भी करने का साहस, दूसरी हर किसी कंडीशन में पॉजिटिव रहने की साहस। आपने देखा कि eddie को पूरी eddie के अलावा eddie पे किसी को भी विश्वास नहीं था। ये मैटर नहीं करता कि कितने सारे लोग आपको कहते हैं कि आप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप अगर आपके अंदर वो ताकत है कि आप खुद को विश्वास कर सकते हैं और आपको लगता है कि आप अचीव कर सकते हैं, आपको इस पूरी दुनिया में किसी की भी अप्रिशिएशन, किसी के भी विश्वास की ज़रूरत नहीं है। सो ये थी पूरी कहानी eddie the eagle की। ये स्टोरी आपको ज़रूर देखनी चाहिए। ये आपको बताएगी कि अपने लक्ष्यों को हासिल करने के लिए कई बार हम बहुत भटक जाते हैं, लोगों की बातों में आते हैं, हमें ये लगता है कि हमें अप्रिशिएशन नहीं मिला या ये चीज़ें नहीं मिली। अगर आपको ऐसा लगता है तो आप इस कहानी को देखिए। eddie एक जो साधारण सा व्यक्ति था, लेकिन उसने अपने देश के लिए olympic मेडल में जाने का सफ़र तय किया और वहाँ से सक्सेस होकर लौटे। So thank you for watching and please subscribe our channel. In this channel we will explain all the motivational movies and please subscribe our channel. Thank you so much for watching.